तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आपको मैं दो चार क्वेश्चन कराऊंगा जो थोड़ा सा टिपिकल रहते हैं, कई बच्चों को मतलब वो जिसकी मैसेजिंग नहीं है वो नहीं कर पाते, सिर्फ फॉर्मूले पे रखना है। आपने कई बार सुना होगा, जैसे लिखा होगा प्रथम 25 प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होगा, या प्रथम विषम संख्याओं, इतने विषम संख्याओं का योग कितना होगा, या इनका एवरेज कितना होगा। तो कहीं ना कहीं बच्चों ये अधिकांशतः आपने देखा होगा ये पेपर मतलब क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। मैं सिर्फ दो तीन टाइप के आपको करा दूंगा। एक जैसे प्रथम प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होता है या एवरेज कितना है वो देखना, और हमने सीधे फॉर्मूले में रखना है, ठीक है। तो इसमें लिखो, इंपॉर्टेंट हो सकता है क्वेश्चन, ठीक है। टाइप वन लिखो इसमें, <clears throat> देखो टाइप वन। अब आपको पता है प्राकृतिक संख्याएं क्या होती है, नेचुरल नंबर। सारी संख्याएं देखो एक दो तीन चार, ये सब क्या है बच्चों, प्राकृतिक संख्याएं, ठीक है। अगर ऐसे ही लिखता रहूं मैं और आपसे ये पूछेगा कि प्रथम साठ सिक्सटी प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबको जोड़ना पड़ेगा और सब छह सात आठ नौ दस लास्ट में सिक्सटी करना पड़ेगा, फिर सबको जोड़ोगे तब आएगा। तो ऐसे में तो आपकी उम्र जो है आधी बीत जाएगी, तो ऐसे कैसे करोगे बताओ, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो करने होते हैं वो कैसे करने हैं, देखो पहले लिखो एन प्राकृतिक संख्याओं का योग, टाइप वन, ठीक है, एन प्राकृतिक संख्याओं का योग, नेचुरल नंबर, ठीक है, एन प्राकृतिक संख्याओं का योग, ठीक है। एन प्राकृतिक संख्याओं का योग मतलब जो एन नेचुरल नंबर है। अब एन की जगह कितना हो सकता है, दस प्राकृतिक प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का योग, या बीस भी हो सकता है, या पच्चीस, वो क्वेश्चन में लिखा होगा। अब इसी का क्वेश्चन देखो कैसे, इसका क्वेश्चन कैसे बनेगा, क्वेश्चन कैसे लिखा होगा, प्रथम बीस प्राकृतिक संख्याओं का योग, बीस प्राकृतिक संख्याओं का योग, ठीक है, संख्याओं का योग, ये इसका क्वेश्चन बनेगा। पेपर में दिया होगा प्रथम 20 प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होगा, ऑप्शन दिए होंगे। तो ये n क्या है जो लिखा होगा, ठीक है। तो इसके लिए कुछ नहीं है बच्चों, एक सीधा सा फॉर्मूला है n n plus one by two, यानी जितने का पूछा होगा उसको इंटू कर देना, उसमें एक जोड़ के और टोटल को डिवाइड कर देना दो से, ठीक है। यानी आपका सिंपल सा है। अब देखो क्वेश्चन क्या बना, प्रथम 20 प्राकृतिक संख्याओं का योग, तो n कितना है यहाँ पे 20 है, तो रख दो n की जगह कितना रखोगे 20, ये क्या है इंटू, यानी ब्रैकेट में तो इंटू है ना, ये इंटू हुआ, एन प्लस वन यानी बीस धन एक होगा ना, एन बीस है हमारा, इसमें एन कितना है बीस है, तो बीस धन एक कितना होगा इक्कीस होगा, अपॉन कितना होगा टू होगा। टू से ट्वेंटी कितने बार कैंसिल होगा बच्चों, दस बार कैंसिल होगा, और इक्कीस से दस को इंटू करोगे कितना आएगा दो सौ दस। तो देखो कितना सिंपल सा है, वरना आप क्या करना पड़ता है, प्रथम बीस प्राकृतिक संख्याओं का योग मतलब एक से लेके बीस तक आप लिखते हैं ऐसे तीन चार, चलते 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 प्लस ट्वेंटी, ऐसा करते फिर इनको जोड़ते। ये तो आपका आधा पेपर तो ऐसे ही मतलब इसी कैलकुलेशन करने में निकल जाता। तो सिंपल सी बात है, अगर पहले प्राकृतिक संख्याओं का योग पूछे, चाहे जितने का भी पूछे, दस का पूछेगा तो दस रख दोगे, तीस का पूछेगा तीस रख दोगे, पच्चीस का पूछेगा पच्चीस रख दोगे, यानी आपसे जितने का पूछता है आप पेपर फॉर्मूले में उतना रख दोगे, ठीक है। ये क्या था योग। अगर इसी का औसत पूछ दे, यानी लिखो प्रथम मतलब एन प्राकृतिक संख्याओं का औसत, ठीक है, एवरेज औसत पूछ देगा तो क्या करोगे? औसत में कुछ नहीं है बच्चों, आपने एक n को हटा देना है और उसकी जगह क्या करना है, n plus one by two, यानी ये वाला n हटा देना है आपने, ठीक है, जो बचेगा n plus one by two, ये आंसर हो जाएगा। औसत पूछेगा तो n plus one by two हो जाएगा। तो n की जगह कितना है, बीस प्राकृतिक संख्याओं का, तो इसका मतलब क्या हुआ, n की जगह कितना रखोगे, बीस प्लस वन, यानी इक्कीस बट्टा दो, यानी इसका आंसर कितना आ जाएगा तो ट्वेंटी वन बाई टू। अगर इसको सॉल्व करोगे कितना आएगा, साढ़े दस, यानी दस दूना बीस होता है ना, ग्यारह दूना बारह, तो टेन पॉइंट फाइव आंसर आ गया, टेन पॉइंट फाइव। इसको डिवाइड कर दिया ना आपने, टेन पॉइंट फाइव आ गया, दो से डिवाइड करोगे तो टेन पॉइंट फाइव। तो कुछ नहीं करना है, देखो अगर पहले n प्राकृतिक संख्याओं का योग पूछे तो सीधा सीधा आपको क्या रखना है, n into n plus one by two, यानी ये कितना है, n प्राकृतिक संख्याओं का योग, प्राकृतिक संख्याओं का योग होगा, ठीक है। और इसी की जगह अगर n प्राकृतिक संख्याओं का औसत है तो एक n हटा दोगे, जो बचेगा n plus one by two, ये कितना हो जाएगा, क्या हो जाएगा, औसत हो जाएगा, किसका, n प्राकृतिक संख्याओं का। तो ये दो फॉर्मूले आपसे जो भी क्वेश्चन में पूछता है, अगर पूछेगा 25 प्राकृतिक, प्रथम 25 प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होगा, या प्रथम 25 प्राकृतिक संख्याओं का औसत कितना होगा, औसत पूछेगा तो ये रख दोगे, ये और क्या, क्या रखोगे, सम पूछेगा, योग पूछेगा तो ये रखोगे। लेकिन ध्यान रखना ये किसके लिए होगा बच्चों, प्राकृतिक संख्याओं के लिए, नेचुरल नंबर के लिए, ठीक है। आपको पता लगा विषम संख्याएं पूछ दी, फॉर्मूला यही रख रहे हो, तो एक दो फॉर्मूले आपको ध्यान रखने हैं। तो पहला वाला टाइप आप लोग मुझे लगता है कि इजीली इसको कर सकते हैं, ठीक है, ज्यादा दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए। अब देखो बच्चों टाइप टू कर लोगे ना, इसको प्रैक्टिस करते रहो। अब n की जगह जो रखे, जो भी कहेगा वो रख देना, योग कहेगा तो n into n plus one by two, और खाली औसत पूछेगा तो n plus one by two, ठीक है। टाइप नंबर टू लिखो हम, टाइप नंबर टू लिखो, सेकंड टाइप लिखना, ठीक है, टाइप नंबर टू लिखोगे। अब बच्चों इसमें क्या क्वेश्चन पूछेगा, n विषम संख्याओं का योग। अभी तक पहला क्या था, सम प्राकृतिक संख्याओं का, अब पूछेगा n विषम संख्याओं का योग, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ, क्वेश्चन क्या हुआ, क्वेश्चन बनेगा, इसी का क्वेश्चन बनेगा, क्या लिखोगे, क्वेश्चन कैसे बनता है इसका, ये बनेगा, देखो प्रथम, प्रथम तीस विषम संख्याओं का योग कितना होगा? विषम संख्याओं का योग कितना होगा? क्वेश्चन ये पूछेगा। अब आपने अभी तक क्या पढ़ा? प्राकृतिक संख्या। अब क्या लिख दिया? विषम। अब प्राकृतिक संख्याएँ क्या थी? एक, दो, तीन, चार, पांच, ये सब प्राकृतिक संख्याएँ। और विषम संख्याएँ क्या होती है बच्चों? जो दो से डिवाइड नहीं होती है, ठीक है? एक, तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, इस टाइप के जो नंबर होते हैं ऑड नंबर होते हैं, ठीक है। अब इनका योग पूछ रहा, अब जैसे नॉर्मल होगा आप क्या लिखोगे, एक, तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, ऐसे सब गिनोगे जब तीस होंगे टोटल, उन सबको जोड़ोगे तब आंसर आएगा। तो इतना करने से बेहतर है डायरेक्ट आप क्या रखोगे, फॉर्मूले में रखोगे। अब सम संख्याएँ विषम संख्याएँ तो पता होनी चाहिए बच्चों, अब ये तो मैं बता नहीं सकता कि क्या होती है। तो एन विषम संख्याओं का जो योग होता है बच्चों वो एन का स्क्वायर हो जाता है और कुछ नहीं होता है, ठीक है। कितना होगा, एन का स्क्वायर हो जाएगा। एन का स्क्वायर मतलब प्रथम तीस विषम संख्याओं का योग मतलब तीस का स्क्वायर। अब तीस का स्क्वायर कितना होगा, तीन, तीस इंटू तीस, तीस का स्क्वायर मतलब क्या हुआ, तीस इंटू तीस, यानी तीस को दो बार गुणा करना है। कर लो, तीस इंटू तीस करोगे तो कितना आ जाएगा, नौ सौ आएगा। अगर पूछेगा प्रथम बीस प्राकृतिक विषम संख्याओं का योग, प्रथम बीस विषम संख्याओं का योग पूछेगा तो बीस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। पूछेगा प्रथम पंद्रह विषम संख्याओं का योग कितना करोगे, पंद्रह का स्क्वायर कितना होगा, दो सौ पच्चीस। प्रथम दस विषम संख्याओं का योग दस का स्क्वायर कितना करोगे, हंड्रेड हो जाएगा। तो सिंपल सा बच्चा बच्चों, जितने जो पूछेगा प्रथम एन विषम संख्याओं का योग पूछेगा तो एन का स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। ज्यादा इसमें परेशान होने की जरूरत नहीं। और इसी का अगर औसत पूछता है तो दूसरा लिखो एन विषम संख्याओं का औसत, एन विषम संख्याओं का औसत। आपने प्राकृतिक संख्याओं में क्या किया था, एक एन हटाया था ना, वहां क्या था, प्राकृतिक संख्याओं में क्या था, n into n plus one upon two था ना, ये क्या था, और सम था, योग था। और औसत के लिए आपने एक एन हटा दिया था तो बचा कितना है, n plus one by two था, ठीक है। इसी तरीके से इसमें भी आप एक एन हटा दो, कितने एन है, दो है, एन का स्क्वायर है ना, तो एक एन हटाओगे तो कितना बचेगा बच्चों, जस्ट एन बचेगा, ठीक है। क्या बचेगा, एन बचेगा। सिंपल सी बात तो है, एन एन हटाओगे तो क्या बच जाएगा, एन हट, मतलब औसत। तो अगर पूछेगा प्रथम बीस विषम संख्याओं का औसत कितना है तो बीस हो जाएगा, ठीक है। निकाल के उसको ट्राई भी करना तो कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यानी सिंपल सा क्या होता है बच्चों, एन हो जाता है। वैसे ये वाला पूछेगा नहीं आपसे, औसत पूछेगा तो औसत उतना ही होता है बच्चों, जो नंबर होता है ना उसी का वही इसका क्या हो जाता है, औसत होता है। तो इसमें बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। औसत क्या होगा, एन होगा, ठीक है। प्रथम तीस विषम संख्याओं का औसत पूछेगा तो तीस, प्रथम चालीस विषम संख्याओं का औसत पूछेगा तो चालीस, यानी औसत में जितने का पूछेगा उसी को रख देना नंबर, ठीक है। ये कल लोगे ना क्वेश्चन, ये हो गया बच्चों टाइप टू। अब दो टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए, क्या, एक तो मैंने क्या लिखा बच्चों, पहले मैं प्रथम प्राकृतिक एन प्राकृतिक संख्याओं का योग लिखाया मैंने आपको। एन प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होता है, n into n plus one by two, और इसी का औसत कितना होता है, n plus one by two. दूसरा मैंने क्या बताया, प्रथम एन विषम संख्याओं का योग तो कितना होगा बच्चों, एन का स्क्वायर, और औसत पूछेगा तो सिर्फ एन होगा, ठीक है। याद करने पड़ेंगे फॉर्मूले बच्चों। टाइप नंबर थर्ड, टाइप नंबर थर्ड, प्रथम सम संख्याओं का योग। अभी विषम संख्याओं का योग था ना, लिखो एन सम संख्याओं का योग, प्रथम, प्रथम यानी स्टार्टिंग से, ठीक है, एन सम संख्याओं का योग, संख्याओं का योग। इसका क्या मतलब हुआ, ऐसे लिखिएगा, क्वेश्चन कैसे बनेगा, प्रथम पंद्रह सम संख्याओं का योग कितना होगा। अब आपने क्या पकड़ना है, ये पकड़ना है सम संख्या। अब सम संख्या क्या होती है, दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, ये होती है बच्चों सम संख्याएं जिसमें दो का भाग जाता है, यानी जो दो से कंप्लीटली डिवाइड होती हैं उनको क्या कहते हैं, इवन नंबर कहते हैं। ऑड नंबर किसको कहते हैं, जिसमें दो का भाग नहीं जाता है, ठीक है। तो प्रथम पंद्रह सम संख्याओं का योग, तो यानी सम संख्याओं के योग के लिए अगर फॉर्मूला पूछेगा तो n into n plus one हो जाएगा, और कुछ नहीं करना है, ठीक है। कितना होगा, n into n plus one, बस उसमें टू था पहले वाले में, इसमें n into n plus one. तो लिखो प्रथम पंद्रह सम संख्याओं का योग, तो यहाँ पे एन कितना है, पंद्रह रख दो, पंद्रह और पंद्रह प्लस एक कितना हो जाएगा, सोलह। पंद्रह को सोलह से गुणा करोगे जितना भी आंसर आएगा आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये कितना होगा, पंद्रह और सोलह गुणा करो दो सौ चालीस के आसपास होगा ना, पंद्रह इंटू पंद्रह दो सौ पच्चीस, फिर एक बार पंद्रह को उससे गुणा करना है, पंद्रह इंटू सोलह कितना दो सौ चालीस के साथ, जो भी आ रहा होगा चेक कर लेना इसको कैलकुलेट करके, ये मतलब बताने की जरूरत नहीं है। तो पंद्रह इंटू चालीस करके जो भी आपका आएगा वो क्या हो जाएगा, इसका प्रथम पंद्रह सम संख्याओं का योग हो जाएगा, ठीक है। और पूछेगा अगर प्रथम तीस सम संख्याओं का योग, तीस प्लस तीस एक एक इकतीस, तीस इंटू इकतीस कर दोगे, ठीक है। प्रथम पचास सम संख्याओं का योग पूछेगा, पचास इंटू पचास प्लस वन यानी इक्यावन कर दोगे। प्रथम दो सौ सम संख्याओं का योग पूछेगा, दो सौ इंटू दो सौ धन एक यानी दो सौ एक कर दोगे, ठीक है। तो ये इजीली आपका मुझे लगता है कि आप समझ जाओगे, ठीक है। और इसी का औसत पूछेगा, और इसी का औसत पूछेगा तो एक एन यहां से भी हटाना है, ठीक है। औसत पूछेगा यानी प्रथम एन सम संख्याओं का औसत पूछेगा, कितने एन है, n into n plus one. अब इसको तो हटा नहीं सकते क्योंकि यहाँ इसके साथ एन प्लस वन जुड़ा है, तो इसका आंसर हो जाएगा एन प्लस वन। अगर क्वेश्चन पूछता है लिखो, इसका क्वेश्चन क्या बनेगा, क्वेश्चन क्या बनेगा इसका, प्रथम पचास सम संख्याओं का औसत कितना है। जैसे क्वेश्चन बन गया प्रथम पचास सम संख्याओं का औसत, तो कितना हो जाएगा बच्चों, पचास सम संख्याओं का औसत पूछा तो पचास प्लस वन यानी इक्यावन हो जाएगा, पचास प्लस वन यानी कितना हो जाएगा, फिफ्टी वन हो जाएगा। आंसर तो आ गया ही, वरना कहाँ इतना लंबा चौड़ा करते रहोगे। तो तीसरा टाइप आपका ये हो गया, यानी आपको ये भी पता चल गया कि प्राकृतिक संख्याओं का औसत कितना होगा, प्राकृतिक संख्याओं का सम कितना होगा, पहला टाइप ये था। दूसरा टाइप विषम संख्याओं का योग कितना होगा और विषम संख्याओं का औसत कितना होगा। तीसरा टाइप सम संख्याओं का योग कितना होगा, सम संख्याओं का औसत कितना होगा, ठीक है। तीन टाइप के क्वेश्चन आपके होंगे। फोर्थ टाइप लिखो बच्चों, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्ग का योग लिखोगे, ठीक है। क्या लिखोगे, प्रथम एन, वैसे हालांकि ये पेपर में आप लोगों के लिए ये वाला कम आएगा, ठीक है। प्रथम एन प्राकृतिक संख्या के वर्ग का योग, संख्या के वर्ग का योग, ठीक है। यानी प्रथम n प्राकृतिक संख्या के वर्ग का योग का मतलब n प्राकृतिक संख्या जैसे ये वन का स्क्वायर, प्राकृतिक संख्या यही हुई ना, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर्थ का स्क्वायर, प्लस चलते चलते जितना भी पूछता है आपसे, ठीक है, n का स्क्वायर, n कुछ भी हो सकता है, ये पूछेगा इनके प्राकृतिक वर्ग संख्याओं के वर्ग का योग कितना होगा। तो ये कुछ नहीं करना तो इसमें same formula n into n plus one जो आपने किया था, बस यहाँ पे थोड़ा चेंज होता है तो two n plus one upon six होता है, ये रखना पड़ता है फॉर्मूले में, ठीक है। तो n into n plus one into two n plus one upon six रखना पड़ता है, इसको ध्यान रखना है, ठीक है। यानी n into n plus one into two n plus one upon six. अगर पूछ क्वेश्चन कैसे पूछेगा, देखो प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, प्रथम दस प्राकृतिक संख्या के वर्ग का योग, के वर्ग का योग पूछेगा, ठीक है। अब इसको पता है आपको कि 10 प्राकृतिक संख्याओं के वर्ग का पूछ रहा है, वर्ग मतलब स्क्वायर वाला, तो रख दो n की जगह कितना रखोगे 10, अंदर कितना होगा 10 धन एक कितना होगा 11, into two n plus one यानी टू एन की जगह कितना रखा 10, 10 दूना 20, 20 में एक जोड़ा 21, अपॉन कितना होगा सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। देखो तीन से दो बार कैंसिल हो गया, तीन दूना छह, और तीन से कितने बार कैंसिल हो गया सात बार, दो से दस कितने बार कैंसिल हो गया पांच बार, तो ग्यारह पंचा पचपन इंटू सात हो जाएगा, ठीक है, फिफ्टी फाइव इंटू सेवन, ठीक है। तो n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग पूछेगा तो n into n plus one into two n plus one upon six, ये कम आएगा आप लोगों के लेवल में, तो फिर भी आप लोगों को देखना है। और एक टाइप फिफ्थ फोर्थ फिफ्थ लिखो आप लोग, n प्राकृतिक संख्याओं के क्यूब का योग, घन का योग, ठीक है। टाइप नंबर फाइव लिखो, n प्राकृतिक संख्याओं, ये तो सिंपल है, n प्राकृतिक संख्याओं के वर्ग की जगह घन कर दो, ठीक है, घन का योग। घन का योग कैसा होता है बताओ, जो पहला था ना n प्राकृतिक संख्याओं के सम का योग, उसी का स्क्वायर हो जाता है। देखो इसका फॉर्मूला होता है बच्चों n into n plus one upon two, ये पढ़ा आपने पहला फॉर्मूला, इसी का स्क्वायर हो जाएगा बस, और कुछ नहीं करना है। यानी आपसे पूछेगा प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं के घन का योग, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं के घन का योग, ठीक है, के घन यानी क्यूब का योग, घन का योग कितना होगा, तो आप कैसे सॉल्व करोगे, दस का पूछा है तो दस रख दो घन में, दस धन एक कितना होगा ग्यारह होगा, अपॉन टू इसका पूरे का स्क्वायर, तो कितना होगा दस को ये दस से कितने बार कैंसिल होगा, दो से पांच बार, ग्यारह से पांच से गुणा करो, ग्यारह पंचा पचपन, पचपन का स्क्वायर, इसका क्या मतलब बच्चों fifty five into fifty five, जितना भी आएगा आपका ये आंसर हो जाएगा, चेक कर लेना है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत करना है, देखो लास्ट के दो वाले जो हैं स्क्वायर और घन वाले, इसके आने के चांसेस कम है, और आएंगे, आएगा तो कौन सा वाला, पहले वाले। और लास्ट टाइप लिखो बच्चों, टाइप नंबर सिक्स, ठीक है, टाइप नंबर छठा लिखना है, ठीक है, लास्ट टाइप का क्वेश्चन होगा।
टाइप ये क्वेश्चन आता है, ठीक है, बहुतों का ये क्वेश्चन आया हुआ है। टाइप नंबर छठा लिखो। अब देखो एक श्रेणी होती है बच्चों, उसको बोलते हैं समानांतर श्रेणी। क्या बोलते हैं उसको? समानांतर श्रेणी। पहले ये होती अर्थमेटिक प्रोग्रेशन लिखते हैं, ठीक है, लिखो समानांतर श्रेणी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है। इसको क्या होता है समानांतर श्रेणी बच्चों एक ऐसी सीरीज होती है जिसमें दो पदों के बीच का अंतर समान रहता है। यानी देखो दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चलते चलते ये जो भी होगा, या तीन, छह, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, या जो भी है, या चार, आठ, बारह, सोलह, बीस, चलते चलते। यानी समानांतर श्रेणी एक ऐसी श्रेणी होती है, नांतर, ठीक है, श्रेणी एक ऐसी श्रेणी होती है बच्चों जिसमें दो पदों के बीच का अंतर सेम होता है। देखो दो और चार के बीच का अंतर दो, चार और छह के बीच का अंतर दो, छह और आठ के बीच का अंतर दो, आठ और दस के बीच का अंतर दो, ऐसे ऐसे, ठीक है। इनके बीच का अंतर देखो तीन का, सबके तीन का होगा, देखना इसमें देखना चार का। यानी एक ऐसी श्रेणी जिसमें दो पदों के बीच का अंतर समान होता है उसको समानांतर श्रेणी पूछते हैं। तो आपसे क्या कहेगा, आपसे कहेगा एक समानांतर श्रेणी दी है उसका एनवा पद ज्ञात करो, ठीक है। एनवा मतलब कुछ भी हो सकता है, तो लिखो समानांतर श्रेणी में एनवा पद, ठीक है, लिखो समानांतर श्रेणी में एनवा पद, एन कुछ नंबर होगा, दसवां पद, पंद्रहवां पद, बीसवां पद, जो भी है, ठीक है, एनवा पद क्या होगा। इसके लिए फॉर्मूला है बच्चों, लिखो फॉर्मूला क्या लिखोगे, A N equals to A plus N minus one into D, ये ध्यान रखना, बस इससे आपका काम बन गया। लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले जो ए एन होता है बच्चों वो क्या होता है, एनवा पद होता है। इसमें ए क्या होगा, ये ए, ये पहला पद होगा, अभी क्वेश्चन से समझ आएगा, ठीक है। पहला पद जो दिया होगा, पहला क्या होगा, ये ए क्या होगा, पहला पद होगा, ठीक है। और इसमें डी जो होगा बच्चों समान अंतर होगा, जो डिफरेंस दिया था ना, देखो समान अंतर, समान अंतर होगा, डी की जगह क्या लिखोगे, जो समान अंतर होगा, ठीक है, इसको ध्यान रखना। अब ये आपको कैसे क्वेश्चन पूछेगा, देखो क्वेश्चन लिखो इसमें, समानांतर श्रेणी, समानांतर श्रेणी तीन छह नौ बारह पंद्रह का, पंद्रह का, पंद्रह का पच्चीसवां पद ज्ञात कीजिए, पच्चीसवां पद ज्ञात कीजिए, पच्चीसवां पद ज्ञात कीजिए। आप क्या हो गया, देखो आपने पता चल गया कि समानांतर श्रेणी है और समानांतर श्रेणी का एनवा पद जो भी दिया है यानी पच्चीसवां पद रख दो फॉर्मूले पे, पच्चीसवां पद यानी क्या होगा, A N equal to A, A क्या है पहला पद, पहले पद की जगह कितना रखोगे तीन, plus N minus one D, यानी पच्चीसवां पद पूछ रहा है, यानी ए एन एन, एन की जगह क्या है बच्चों पच्चीस रखोगे ना, क्योंकि जो पद पूछेगा एनवा पद पूछ रहा है तो एन की जगह एन रखोगे, तो एन की जगह कितना हो गया पच्चीस हो गया, पच्चीस minus one into D, D यानी समान अंतर, तीन और छह के बीच कितना अंतर तीन, तीन, तीन का अंतर है, तो इंटू डी यानी इंटू थ्री हो गया, ठीक है। फॉर्मूले में सॉल्व करो इसको, थ्री प्लस पच्चीस में एक माइनस करो ट्वेंटी फोर, ठीक है? थ्री प्लस कितना हो गया बच्चों ये? ट्वेंटी फोर इंटू थ्री, यानी तीन धन, अब चौबीस को तीन से इंटू करो, चार तीन बारह का दो और एक बचा और तीन दूना छह का सात, सेवेंटी टू, और सेवेंटी टू में तीन जोड़ो सेवेंटी फाइव, आंसर कितना आ गया बच्चों? सेवेंटी फाइव। तो कल लोगे ना इसको, तो समानांतर श्रेणी का एनवा पद अगर पूछता है तो ए एन बराबर होता है a plus n minus one into d, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है पेपर में, इसको थोड़ा सा ध्यान रखना, ये बहुत मतलब ज्यादा टफ क्वेश्चन भी नहीं है, ठीक है। तो एन पदों का योग नहीं पढ़ाऊंगा मैं, अगर एन पदों का समानांतर श्रेणी में एन पदों का योग भी तो पूछता है ये इस टाइप से, ठीक है। तो लास्ट फॉर्मूला लिखो, समानांतर श्रेणी में एन पदों का योग, एन लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, एन पदों का योग। तो समानांतर श्रेणी में एन पदों का योग जो होगा, अगर योग पूछेगा, पहले तो कहा एनवा पद निकालो, योग पूछेगा तो n by two, two a plus n minus one into d, ठीक है, सेम होता है, बस देखो एन योग कितना होगा, n by two, two a plus n minus one into d, same होगा बच्चों, ठीक है, two a plus n minus one into d. आपने क्या करना है, सेम है, यहां ऐसे याद करना है, इसके नीचे क्या कर देना है, इसको दो से गुणा करना है और इसके नीचे अपॉन टू कर देना है, ठीक है। तो एन बाई टू आ जाएगा बाहर से और उस टू से एक को इंटू कर दोगे, अंदर सेम रहेगा। तो जैसे क्वेश्चन पूछेगा किसी समानांतर श्रेणी में, ठीक है, दो कोई श्रेणी दी होगी, पचास पदों का योग ज्ञात करो, समानांतर श्रेणी में पचास पदों का योग, पचासवां पद नहीं कहा, पचास पदों का योग लिखो, समानांतर श्रेणी जैसे तीन, समानांतर श्रेणी तीन छह नौ बारह में पचास पदों का योग, पचास क्वेश्चन हो गया, ठीक है, पदों का योग यानी एन पदों का योग पूछ रहा है ना, तो पचास पदों का योग निकालना है तो आप क्या करोगे, तुरंत फॉर्मूले में रख दोगे, आपको पता चल जाएगा कि यार हाँ सर ने समानांतर श्रेणी कराई थी और समानांतर श्रेणी में पचास पदों का योग पूछा है, यानी एन पदों का योग पूछा है, तो रख दोगे, कितना रखोगे, पचास पदों का योग पूछा है तो पचास बट्टा दो, फॉर्मूले में देखो एन पदों का यानी पचास बट्टा दो, टू इंटू ए, ए कितना है बच्चों, पहला पद तीन, ठीक है, plus n minus one, n यानी पचास minus one forty nine into d, into d मतलब समान अंतर, अंतर कितना है तीन छह नौ, तीन का अंतर है। इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो आपका काम बन जाएगा। ये तो पच्चीस हो गया, ये तीन दूना छह हो गया, और इसको इंटू करो, आपस में जोड़ दो और कैलकुलेशन कर लेना, तो आपका ये बहुत ईजिली बन जाएगा। अब देखो, हो सकता है कि आप लोगों के लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा हो, इसमें मैं आपको बता देना हूं, एन प्राकृतिक संख्याओं का एक योग देख के जाना, एन प्राकृतिक संख्याओं का औसत देख के जाना, एन विषम संख्याओं और एन सम संख्याओं का योग और दोनों का औसत, ठीक है। इसके अलावा जो है स्क्वायर और क्यूब वाला, एन प्राकृतिक संख्याओं का स्क्वायर या एन प्राकृतिक संख्याओं का क्यूब, वो कम आएगा पेपर में। समानांतर श्रेणी का एनवा पद निकालना आएगा, लेकिन एन पदों का योग मुश्किल से आएगा, ठीक है। एक दो बार फॉर्मूले एक साथ सीरीज से लिख लेना, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.